अंग्रेजी बोलनी है, अंग्रेजी बोलने का रामबाण उपाय। जी हाँ, आज की क्लास ऐसी ही होने वाली है, क्योंकि इस क्लास के बाद आपको जो कंफ्यूजन होती है, अंग्रेजी बेसिक जानने के बावजूद भी नहीं बोल पाते हैं, वो कंफ्यूजन आज की क्लास में खत्म होने वाली है। ऐसे शब्द जिनके बिना आप वाक्य नहीं बना सकते, बेसिक से बेसिक वाक्य भी आपको अगर बनाना है तो इन शब्दों की दरकार आपको पड़ने वाली ही है। कौन से हैं वो शब्द? क्लास को चलिए शुरू करें। सबसे पहले बात करते हैं आई की, जिसका अर्थ होता है मैं, क्योंकि मैं के बारे में ही बात करते हैं लोग सबसे पहले, है ना। आई जिसका अर्थ होता है मैं, यानी कि मैं का इस्तेमाल आप, मैं का इस्तेमाल आप जब भी किसी हिंदी वाक्य में करें तो उसके जगह पर जब आप अंग्रेजी बोल रहे हो तब आप आई का इस्तेमाल करते हैं। पर क्या आई अकेले इस्तेमाल होता है? तो जवाब है जी नहीं। आई जो है वो हमेशा अपने साथ कुछ सहायकों को लेकर के चलता है, जो हेल्पर्स होते हैं उनको लेकर के ही आप वाक्य बनाते हैं। तो जब भी आप आई का इस्तेमाल कर रहे हो प्रेजेंट टेंस में, यानी कि वर्तमान काल में आप जब भी आई का प्रयोग कर रहे हैं तो ध्यान रख लीजिएगा आई के साथ सिर्फ दो शब्द इस्तेमाल होंगे, एक एम, दूसरा हैव। जी हाँ, आप कोई भी, कोई भी सेंटेंस उठा लीजिए जो प्रेजेंट में है, यानी कि वर्तमान काल में है, तो आप उसके साथ आई, अगर आप आई का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आई के साथ आप या तो एम का इस्तेमाल कर रहे हैं या तो हैव का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके बाहर आपको इस्तेमाल करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। इसके साथ ही जब आप आई से रिलेटेड, आई से जुड़ा हुआ कोई भी वाक्य कह रहे हैं और वो वाक्य जो है वो पास्ट में है, यानी कि भूतकाल का वाक्य है, तो वहां पर आपको आई के साथ या तो वाज का प्रयोग करना होगा या तो हैड का प्रयोग करना होगा, यानी कि I was और I had, इस तरीके से ही इस्तेमाल हो जाएगा जब बात करें आप किसकी, पास्ट टेंस की, भूतकाल की जब आप बात करेंगे। आगे बढ़ते हुए अब बात हो गई प्रेजेंट की और पास्ट की, बचा क्या हमारे पास? बचा हमारे पास फ्यूचर। तो आई का प्रयोग जब भी आप ऐसे किसी वाक्य में कर रहे हैं जो फ्यूचर से संबंधित हो, फ्यूचर वाले वाक्यों के इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि भविष्य काल वाले वाक्यों के इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप आई के साथ इस्तेमाल कर लेंगे विल का, नहीं तो will have का, यानी कि I will या I will have, ये दोनों ही इस्तेमाल होंगे। बस यही वाली जो चीज है, इसी के साथ जितने भी सब्जेक्ट्स हमारे साथ, हमारे पास हैं, जैसे आई तो हमने कर लिया, इसके साथ और भी सब्जेक्ट्स हैं जिससे संबंधित, मतलब कि जिसकी शुरुआत करके आपको वाक्यों को बनाना होता है, उन सबके साथ किन शब्दों का इस्तेमाल किस काल में किया जाता है, ये अगर आप जान ले तो वाक्य बनाना आपके लिए कोई ज्यादा मुश्किल वाली बात तो रह नहीं जाएगी। रहेगी क्या? जी बिल्कुल नहीं। तो इसी क्लास को आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे। आई के बारे में हमने समझ लिया।
चलिए अब उदाहरण देखते हैं कि कैसे ये एक्चुअल में अप्लाई हो रहा है, कैसे इसका एप्लीकेशन है, क्या इस्तेमाल होता है। जैसे मैं एक शिक्षक हूं, आप अपने बारे में बात करते हैं। जैसे मैं अपने बारे में अगर बात करूं, मैं एक शिक्षक हूं, मुझे अगर ये वाक्य कहना है अंग्रेजी में तो मैं क्या करूंगी, मैं के जगह पर आई का इस्तेमाल कर लूंगी। आई तो उसके साथ क्या लगेगा, शिक्षक हूं, प्रेजेंट की बात कर रहे हैं। I am a teacher, मैं एक शिक्षक हूं। I am a teacher. मैं एक अभिनेता था, कोई है जो ये बात कर रहा है, मैं एक अभिनेता था। I was an actor, I के साथ पास्ट की बात हो रही है तो वॉज लग गया। I was an actor. Hey everyone, welcome to my English coaching. मैं हूं प्रीति मैम और आज की क्लास होने वाली है, जैसा कि आपने देख ही लिया, सुपर जबरदस्त। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो जरा सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। मैंने अपना एमबीए पूरा कर लिया है। मैंने अपना एमबीए पूरा कर लिया है। I have completed my MBA. I have completed my MBA. मैं वहां गया था। मैं वहां गया था। I had gone there. मैं वहां गया था। I had gone there. मैं पढ़ाई करूंगा, फ्यूचर वाले वाक्य के अभी ये वाली वाक्य है, है ना। मैं पढ़ाई करूंगा, अभी थोड़ी कर रहे हैं, है ना, या पास्ट में किया था वो थोड़ी बता रहे हैं, करेंगे वो बता रहे हैं। मैं पढ़ाई करूंगा, I will study, will का इस्तेमाल हो गया। क्या बोला था मैंने, आई के साथ जब भी आप फ्यूचर वाले वाक्य बनाएंगे तो या तो विल का इस्तेमाल होगा या will have का इस्तेमाल होगा। यहां पर हमने इस्तेमाल किया विल का। मैं पढ़ाई करूंगा, I will study. मैं पहुंच चुका हूंगा, I will have reached. मैं पहुंच चुका हूंगा, I will have reached. बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं दूसरे नंबर शब्द की जो कि है यू, जिसका आप इस्तेमाल करते हैं तुम, आप, इस तरीके से। बड़े हैं तो आप आपका इस्तेमाल करते हैं, और अगर आपके एज ग्रुप के हैं, मतलब आपके सेम हम उम्र हैं या आपसे छोटे हैं तो आप तुम का इस्तेमाल करते हैं। कई बार अजनबी है तो अगेन आप आपका इस्तेमाल करते हैं। तो इनके जगह पर आप अंग्रेजी में इस्तेमाल करते हैं यू का। समझने वाली बात यह है कि यू का इस्तेमाल आप सिंगल तो करते नहीं हैं, तो यू का इस्तेमाल अगर आप प्रेजेंट वाले वाक्यों में कर रहे हैं, वर्तमान काल वाले वाक्यों में कर रहे हैं, तो आपको यू के साथ या तो आर का इस्तेमाल करना है या तो हैव का इस्तेमाल करना है। वहीं अगर आप यू का इस्तेमाल पास्ट वाले यानी कि भूतकाल वाले वाक्यों में कर रहे हैं तो आपको या तो वर का इस्तेमाल करना है या तो हैड का इस्तेमाल करना है। वहीं अगर यू का इस्तेमाल भविष्यत काल वाले वाक्य में कर रहे हैं, फ्यूचर टेंस वाले वाक्य में कर रहे हैं, तो वहां पर will, will have का इस्तेमाल होगा, या तो विल या तो will have. मैं यहाँ पर आपको जो भी शब्द बता रही हूं इस्तेमाल करने के लिए ध्यान रखेंगे, दोनों साथ में नहीं इस्तेमाल होंगे। अगर प्रेजेंट में कर रहे हैं या तो आर लगेगा या तो हैव लगेगा।
पास्ट की बात करें, या तो वर लगेगा या तो हैड लगेगा। फ्यूचर की बात करें, या तो विल लगेगा या तो will have लगेगा। ठीक है, डिपेंडिंग कि वाक्य हमारा कैसा है। चलिए देखते हैं इसके एग्जाम्पल्स। आप एक बिजनेसमैन हैं, you are a businessman. आप एक बिजनेसमैन हैं, you are a businessman. तुमने खा लिया है, you have eaten. तुमने खा लिया है, you have eaten. आप एक अभिनेता थे, you were an actor. आप एक अभिनेता थे, you were an actor. आपने पढ़ाई कर लिया था, you had studied. आपने पढ़ाई कर लिया था, you had studied. तुम वहां जाओगे, you will go there. तुम वहां जाओगे, you will go there. आप पहुंच गए होंगे, you will have reached. आप पहुंच गए होंगे, you will have reached. बढ़ते हैं आगे, अगले शब्द की बात करते हैं जो कि है वी, जो सब्जेक्ट के तौर पर वाक्यों में इस्तेमाल होता है। तो जब भी आप इस्तेमाल करें वी का, ध्यान रखें वी का इस्तेमाल आप हम या हम लोग के लिए करते हैं, और वी का इस्तेमाल जहां आप करते हैं प्रेजेंट के लिए, प्रेजेंट टेंस के लिए, वर्तमान काल के लिए, आप वी के साथ या तो आर का इस्तेमाल करेंगे या हैव का इस्तेमाल करेंगे। वी का इस्तेमाल अगर पास्ट वाले वाक्यों में कर रहे हैं, भूतकाल वाले वाक्यों में कर रहे हैं, तो वी के साथ या तो वर का इस्तेमाल करेंगे या हैड का इस्तेमाल करेंगे। वी का इस्तेमाल वहीं जहां पर आप फ्यूचर वाले वाक्यों के लिए कर रहे हैं, भविष्य काल वाले वाक्यों के लिए कर रहे हैं, तो वहां पर विल का इस्तेमाल होगा या will have का इस्तेमाल होगा। उदाहरण देखते हैं बेहतर समझने के लिए। हम चिकित्सक हैं, हम चिकित्सक हैं, वी आर डॉक्टर्स. हम चिकित्सक हैं, वी आर डॉक्टर्स. हमने पूरा कर लिया है, we have completed. हमने पूरा कर लिया है, we have completed. हम अभिनेता थे, we were actors. हम अभिनेता थे, we were actors. हम लोग गए थे, we had gone. हम लोग गए थे, we had gone. हम कड़ी मेहनत से पढ़ाई करेंगे, we will study hard. हम कड़ी मेहनत से पढ़ाई करेंगे, we will study hard. हम पहुंच गए होंगे, we will have reached. हम पहुंच गए होंगे, we will have reached. बढ़ते हैं आगे और अगले सब्जेक्ट की बात करते हैं जो कि है they. T H E Y, they, जो कि वाक्य में एज अ सब्जेक्ट यूज होता है और ये इस्तेमाल होता है वे या वे लोग के जगह पर, है ना। वे या वे लोग से संबंधित अगर आप कोई वाक्य बना रहे हैं, बोल रहे हैं, तो आप उसके अंग्रेजी में दे का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो दे का इस्तेमाल जब आप प्रेजेंट टेंस के साथ करते हैं, यानी कि वर्तमान काल के साथ करते हैं तो दे के साथ आप आर का इस्तेमाल करेंगे या तो हैव का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है? दे का इस्तेमाल अगर आप भूतकाल वाले वाक्यों के साथ करते हैं, यानी कि पास्ट टेंस वाले वाक्यों के साथ करते हैं तो आप या तो वर का इस्तेमाल करेंगे या हैड का इस्तेमाल करेंगे। वहीं पर दे का इस्तेमाल अगर आप फ्यूचर के वाक्यों के लिए कर रहे हैं, भविष्य काल के वाक्यों के लिए कर रहे हैं तो आप या तो विल का इस्तेमाल करेंगे या will have का इस्तेमाल करेंगे। राइट चलिए उदाहरण देखते हैं। वे वकील हैं। वे वकील हैं। They are advocates they are advocates उन्होंने खा लिया है। They have eaten देखिए हैव का इस्तेमाल हो रहा है। उन्होंने खा लिया है। They have eaten way doctor थे। They were doctors way doctor थे। They were doctors वे आए थे। They had come वे आए थे। They had come वे यहाँ आएँगे। They will come here वे यहाँ आएँगे। They will come here वे पहुँच गए होंगे। They will have reached वे पहुँच गए होंगे। They will have reached बढ़ते हैं आगे। अगले शब्द की बात करते हैं। वो है ही एच ई ही ही का इस्तेमाल आप वह के स्थान पर करते हैं और वह ऐसे वाक्यों में जहाँ जिस वाक्य में पुरुष की बात हो रही हो, है ना? तो वहाँ पर ही का इस्तेमाल करते हैं। तो ही का इस्तेमाल अगर आप प्रेजेंट टेंस के लिए कर रहे हैं, प्रेजेंट टेंस वाले वाक्यों में कर रहे हैं, वर्तमान काल वाले वाक्यों के लिए कर रहे हैं तो ही के साथ शी का इस्तेमाल होगा या फिर हैज का इस्तेमाल होगा। थोड़ा ध्यान देंगे क्योंकि यहाँ पर शब्दों में चेंज है, राइट? ही का इस्तेमाल, ही के साथ आप इज का इस्तेमाल करेंगे या तो हैज का इस्तेमाल करेंगे अगर आप प्रेजेंट टेंस वाले वाक्यों में इस्तेमाल कर रहे हैं। ही का इस्तेमाल अगर आप पास्ट टेंस वाले वाक्यों में कर रहे हैं या भूतकाल वाले वाक्यों में कर रहे हैं तो आप वॉज का इस्तेमाल करेंगे या तो हैड का इस्तेमाल करेंगे। ही का इस्तेमाल वहीं अगर आप फ्यूचर वाले वाक्यों के लिए कर रहे हैं, भविष्य काल वाले वाक्यों के लिए कर रहे हैं, तो आप विल का इस्तेमाल करेंगे, नहीं तो will have का इस्तेमाल करेंगे। चलिए देखें उदाहरण बेहतर समझने के लिए। वह एक चिकित्सक है। He is a doctor. वह एक चिकित्सक है। He is a doctor. वह खेल चुका है। He has played. वह खेल चुका है। He has played. वह एक इंजीनियर था। He was an engineer. वह एक इंजीनियर था। He was an engineer.
उसने कंठस्थ कर लिया था। He had memorised. उसने कंठस्थ कर लिया था। He had memorised. बढ़ते हैं आगे। वह यहाँ आएगा। He will come here. वह यहाँ आएगा। He will come here. वह पहुँच गया होगा। He will have reached. वह पहुँच गया होगा। He will have reached. Right, आगे बढ़ते हैं, अगले शब्द की बात करें जो कि है she. S H E पढ़ते हैं इसको शी. इसका इस्तेमाल भी वह के स्थान पर होता है, लेकिन ये उन वाक्यों में इस्तेमाल होता है जो वाक्य महिला यानी कि फीमेल की बात करते हैं। शी का इस्तेमाल अगर आप प्रेजेंट टेंस के वाक्यों में कर रहे हैं तो आप इज और हैज का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप पास्ट वाले वाक्यों के साथ कर रहे हैं तो आप वॉज और हैड का इस्तेमाल करेंगे, साथ में नहीं, अलग-अलग, है ना। शी का इस्तेमाल वहीं आप अगर फ्यूचर वाले वाक्यों के लिए कर रहे हैं तो विल नहीं तो will have का इस्तेमाल करेंगे। याद रहेगी बात। चलिए उदाहरण देखते हैं। वह एक डॉक्टर है, she is a doctor. वह एक डॉक्टर है, she is a doctor. उसने पढ़ाई कर ली है, she has studied. उसने पढ़ाई कर ली है, she has studied. वह एक डॉक्टर थी, she was a doctor. वह एक डॉक्टर थी, she was a doctor. वह खाना बना चुकी थी, she had cooked. वह खाना बना चुकी थी, she had cooked. वह पढ़ाई करेगी, she will study. वह पढ़ाई करेगी, she will study. वह खाना बना चुकी होगी, she will have cooked. वह खाना बना चुकी होगी, she will have cooked. बढ़ते हैं आगे। अगला हमारे पास शब्द है it. I T it, इसको पढ़ते हैं। इसका इस्तेमाल जो है वो यह के तौर पर होता है। किसके तौर पर होता है? यह के तौर पर होता है। इट का इस्तेमाल अगर आप प्रेजेंट यानी कि वर्तमान काल के वाक्यों के लिए कर रहे हैं तो इट के साथ आप इज नहीं तो हैज का इस्तेमाल करेंगे। पास्ट के वाक्यों के लिए कर रहे हैं तो वॉज नहीं तो हैड का इस्तेमाल करेंगे। फ्यूचर वाले वाक्य यानी कि भविष्य काल वाले वाक्यों के लिए कर रहे हैं तो विल नहीं तो will have का इस्तेमाल करेंगे। चलिए उदाहरण देखते हैं, सारे इस्तेमाल देख लेते हैं। यह एक तोता है, it is a parrot. यह एक तोता है, it is a parrot. यह उड़ चुका है, it has flown. यह उड़ चुका है, it has flown. यह सिर्फ एक पेपर था, it was just a paper. यह सिर्फ एक पेपर था, it was just a paper. यह उड़ चुका था, it had flown. यह उड़ चुका था, it had flown.
यह उड़ जाएगा। It will fly. यह उड़ जाएगा। It will fly. यह उड़ चुका होगा। It will have flown. यह उड़ चुका होगा। It will have flown. बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं नामों की। भाई ये सारे हमने तो सीख लिए कि इट के साथ वाक्य बनाएं, शी के साथ बनाएं, ही के साथ बनाएं, आई के साथ बनाएं, यू के साथ बनाएं, वी के साथ बनाएं, लेकिन वाक्य तो नाम के साथ भी बनते हैं, जैसे कि राहुल, रीता, मोना, है ना। तो जब नाम के साथ वाक्य बनाएं तो कैसे काम होगा? तो आप कोई भी नाम ले लीजिए, चाहे लड़की का नाम ले चाहे लड़के का नाम ले, तो कोई भी नाम अगर आपके पास है और उस नाम का इस्तेमाल करके आप वाक्य जो है वो प्रेजेंट टेंस में बना रहे हैं, वर्तमान काल में बना रहे हैं, तो आप इज नहीं तो have, has का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। इज नहीं तो हैज का इस्तेमाल करेंगे नाम के साथ। याद रहेगी बात। अगर नाम का इस्तेमाल पास्ट वाले वाक्यों के लिए कर रहे हैं, भूतकाल वाले वाक्यों के लिए कर रहे हैं, वॉज नहीं तो हैड का इस्तेमाल होगा। और वहीं जहां पर फ्यूचर वाले वाक्यों के लिए नाम का इस्तेमाल करेंगे वहां पर विल नहीं तो will have का इस्तेमाल होगा। घबराइए नहीं, अगर आपको थोड़ी बहुत कंफ्यूजन रह गई है, सबसे आखिर में रिवीजन करेंगे हम लोग इस पूरे चार्ट का और आपको जो भी हमने पढ़ा है वो एक साथ दोबारा पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं। रीता एक लेखिका है, हमने नाम यहाँ पर लिया है रीता। आप यहाँ पर कोई भी नाम हो सकता है, यहाँ पे संजय हो सकता है, यहाँ पे राहुल हो सकता है, यहाँ पे मोना हो सकता है, यहाँ पे कोई भी नाम हो सकता है, ठीक है। रीता एक लेखिका है, रीता is a writer. चलिए यहाँ पर एक और नाम अगर हम लोग ले लें राहुल, तो राहुल एक लेखक है, Rahul is a writer. Simple सी बात है, नाम को बस, नाम की बस हेराफेरी है, अदरवाइज जो रूल है वो सेम है। रीता पढ़ाई कर चुकी है, रीता हैज स्टडीड। रीता पढ़ाई कर चुकी है, Rita has studied. Rita news anchor थी, Rita was a news anchor. Rita news anchor थी, Rita was a news anchor. बढ़ते हैं आगे। रीता ने खाना बना लिया था, रीता हैड कुक्ड। रीता ने खाना बना लिया था, रीता हैड कुक्ड। रीता पढ़ाई करेगी, रीता will study. रीता पढ़ाई करेगी, रीता will study. रीता पहुंच गई होगी, Rita will have reached. Rita पहुंच गई होगी, रीता will have reached. चलिए अब एक क्विक सा रिवीजन करते हैं, रिवीजन जो कि बहुत जरूरी है। रिवीजन के लिए देखिए, आई के साथ जब भी आप प्रेजेंट वाले वाक्य करेंगे तो आप आई के साथ एम नहीं तो हैव का इस्तेमाल करेंगे। पास्ट वाले वाक्य इस्तेमाल करेंगे तो वॉज नहीं तो हैड का इस्तेमाल करेंगे और फ्यूचर वाले वाक्यों में इस्तेमाल करेंगे तो विल नहीं तो will have का इस्तेमाल करेंगे। वहीं यू, वी और दे की बात करें तो you, we, दे जब भी प्रेजेंट वाले वाक्यों में इस्तेमाल होगा तो आर नहीं तो हैव का इस्तेमाल होगा। पास्ट वाले वाक्यों में इस्तेमाल होगा तो वर नहीं तो हैड का इस्तेमाल होगा। फ्यूचर वाले वाक्यों में अगर इस्तेमाल होगा तो विल नहीं तो will have का इस्तेमाल होगा। वहीं पर ही, she, it या कोई भी नाम अगर हो तो वहां पर प्रेजेंट वाले वाक्यों में इस्तेमाल हो रहा हो तो इज नहीं तो हैज का इस्तेमाल होगा। पास्ट वाले वाक्यों में इस्तेमाल हो रहा हो तो वॉज नहीं तो हैड का इस्तेमाल होगा। और फ्यूचर वाले वाक्यों में इस्तेमाल हो रहा हो तो विल नहीं तो will have का इस्तेमाल होगा। बस इतनी सी ही बात है, ये चार्ट का ध्यान आपको रखना है और आपको करना है इनको इस्तेमाल जब आप वाक्य बना रहे हो तो। और इनके बिना यकीन मानिए आप वाक्य नहीं बना सकते, शुरुआत ही नहीं होगी वाक्य की, है ना, क्योंकि इनकी मदद आपको चाहिए ही चाहिए। तो चलिए भाई, ये थी आज की क्लास। क्लास पसंद आई है तो ज़रा चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को लाइक करके कमेंट ज़रूर डाल दीजिएगा कि मैम क्लास बढ़िया लगी। और मैं आपसे मिलती हूँ अगली क्लास में। Thank you so much for watching. आप बने रहिए my English coaching के साथ।